सो गाइज, अभी आठ दिन पहले ये जो OnePlus 9R है इसकी अनबॉक्सिंग मैंने आप लोगों को दी थी। सोलह तारीख को ये मेरे पास फ़ोन आया है, सत्रह तारीख को मैंने इसके अंदर अपना सिम कार्ड डाला है, दोनों सिम कार्ड मैंने अपना व्हाट्सएप इसके अंदर ट्रांसफ़र किया, सारे बैंकिंग एप्लीकेशन। बेसिकली सोलह तारीख से आज चौबीस तारीख है, तब से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। लगभग लगभग सात दिन हो गया कंप्लीट, सात दिन मैंने इसको यूज़ किया है और मैं आज आपको इसका रिव्यू देने वाला हूँ कि भाई ये जो OnePlus 9R है चालीस हजार रुपए का फोन है, आपको लेना चाहिए या फिर स्किप करना चाहिए। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the full review of this OnePlus 9R after using it for more than seven days. So let's begin. Guys, phone की बात स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को Atomberg फैंस के बारे में बताना चाहता हूँ। रिसेंटली उन्होंने रीच आउट किया, बोला भाई अपने वीडियो में फीचर कर दो। मैं बोला लाओ भाई, उन्होंने भेज दिए फैंस। ये BLDC fans है, मतलब ब्रशलेस DC Motors है इसके अंदर। That means बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है। इसको लगाने के बाद लगभग लगभग 65% तक के इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन में रिडक्शन आएगा and that is a big deal है भाई। ये जो ब्लेड्स है ना गाइस, इनके ऊपर एंटी डस्ट की कोटिंग की गई है, that means इसके ऊपर डस्ट वगैरह नहीं बैठता है and metallic and wooden finish के अंदर है। लाइक है तो लोखंड का ही पंखा, लेकिन जो फिनिश है ना भाई वुडन की, जैसे आप लोग देख रहे हो, बहुत तगड़ा दिखता है। और इसके नीचे स्मार्ट एलईडी लाइट है, लाइक पाँच छह एलईडी लाइट है, वो अलग अलग टाइप से दिखाती है। लाइक पंखा आपका कौन से स्पीड पे चल रहा है वो भी दिखाएगी, बहुत सारा इंडिकेशन देती है बेसिकली। और उसको आप बंद भी कर सकते हो, लाइक रात में डिस्ट्रैक्टिंग वगैरह ना हो तो ये भी चीज़ है। बाकी ये पंखा जो है ना गाइस स्मार्ट है। क्यों स्मार्ट है मालूम है? इसके साथ तो पहली बात तो रिमोट मिल जाता है आपको, तो रिमोट से आप कंट्रोल कर सकते हो, लाइक स्पीड वगैरह, और उसके अंदर टाइमर वगैरह लगा सकते हो कि इतने घंटे बाद अपने आप बंद हो जाए। स्लीप वगैरह मोड है, बूस्ट मोड है, सारी चीज़ें रिमोट से कंट्रोल कर सकते हो। और उसके बाद जो ये मेरा पर्टिकुलर यूनिट है, ये Renesa smart plus है। अब ये जो यूनिट है ना गाइज, इसके अंदर हमको एक एप्लीकेशन मिल जाता है Atomberg करके, उसके अंदर आप सारी चीज़ें कंट्रोल कर सकते हो। लाइक आपके पास कितने फैंस है, कौन कौन से रूम में आपने लगाया, वो सब आप इधर पे असाइन कर सकते हो। एक एक फैन का चीज़ हर एक रूम का अलग अलग आप कंट्रोल कर सकते हो। और इसको आप अलेक्सा के साथ मिला के आवाज़ से भी कंट्रोल कर सकते हो।
Alexa, turn on the fan.
like Google assistant अगर आपके पास उससे, या फिर अलेक्सा आपके पास, तो उससे आप बेसिकली आवाज़ से अपने पंखे को Control कर सकते हो, जैसे आप ये देख रहे हो।
Alexa, turn off the LED.
तो भाई कंट्रोल वगैरह करना तो भाई बहुत आसान हो गया। आप लाइक वो हो गया ना जीनी, ताली बजाओ और पंखा बंद, एकदम जादू वाला स्मार्ट होम हो गया बेसिकली। तो ये मेरे को बहुत अच्छा लगा। बाकी चार कलर्स में अवेलेबल है, Golden oakwood, natural oakwood, इसके बाद pearl white and earth brown करके कलर है। और भाई इनके 350 से ज़्यादा सर्विस सेंटर्स है, जो अगर आपको पंखे में कुछ भी होएगा जब आप खरीदोगे तो वो तीन साल का इन लोग ऑन साइट वारंटी दे रहे हैं। तो तीन साल में अगर कुछ भी होता है तो ऑन साइट मतलब आपके घर पे आके सारी चीज़ें सर्विस वगैरह करके जाएंगे। और अगर आपके एरिया में सर्विस सेंटर नहीं है तो भाई सीधा सीधा पंखा रिप्लेस हो जाएगा। तो भाई मस्त पंखा है, बिजली बचती है, अच्छे से कंट्रोल होता है, आपको जादूगर बना देता है। एक खुशखबरी आप लोग के लिए और है, ये जो पंखा है, एक पंखा आप लोग में से किसी एक लकी व्यूअर को मिल सकता है। आपको बस करना ये है, लाइक दो तीन स्टेप्स है, मैं आपको बताता हूँ, एकदम आसान आसान है। सबसे पहले तो आपको मेरे को कमेंट में बताना है कि आपके पास कौन सा पंखा है और आप ये वाला पंखे पे अपग्रेड क्यों करोगे, मतलब क्या फ़ायदा होगा आपका अपग्रेड करके। दूसरी चीज़, इंस्टाग्राम हैंडल Atomberg का, उसको फॉलो करना है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, उसी बहाने मेरे को भी फॉलो कर लो। तो या नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है भाई दोनों जन का इंस्टा आईडी, आप डेफिनेटली जाके फॉलो कर दो। ये वीडियो पब्लिश होने के पंद्रह दिन बाद मैं अनाउंस कर दूंगा भाई विनर। सारी लिंक्स जो है वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, do check them. सो भाई जाओ अपना ट्राई करो luck and best of luck guys. And thank you Atomberg पंखे को भेजने के लिए। With that said, let's start our review of this OnePlus 9R। देखो भाई 16 मार्च को मेरे पास आया, 17 मार्च को मैंने इसके अंदर अपना सिम कार्ड डाला। उसके पहले फोन जो ये है OnePlus 9 Pro, इसके अंदर मेरा सिम कार्ड था। कुछ लोग बोलते भाई ऐसा क्यों बोलते हो, एक दिन हुआ नहीं आपने चलाया नहीं। भाई देखो मैं किसी से झूठ नहीं मिलता, ठीक है। और मेरे को कोई कंपनी पैसा नहीं दे रही कि भाई मैं वन प्लस की बुराई करूंगा तो मेरे को शाओमी वाले पैसा देंगे, या रियलमी की बुराई करूंगा शाओमी वाले पैसा देंगे, या फिर शाओमी वाले की बुराई करूंगा रियलमी वाले पैसा देंगे। ऐसा नहीं होता है भाई, जो है वो है। मैं झूठ क्यों बोलूंगा? लोगों को लगता है कि मैंने सिम कार्ड नहीं लगाया ऐसे मैं बोल रहा हूँ। अरे भाई मैं क्यों एड़ा बनाऊंगा आप लोगों को बताओ, कोई मोटिव तो होना चाहिए उसके पीछे। लाइक क्या मतलब कुछ भी यार। मैं लास्ट टाइम बताया जब OnePlus 9 Pro का वीडियो, तो बोलते बंदे लोग कि भाई तुमने कल ही अनबॉक्सिंग डाला, आज के तो सात दिन दस दिन हो गया। अरे तो मैंने नाइन are की अनबॉक्सिंग डाला था, नाइन प्रो की नहीं, थोड़ा लॉजिक लगाओ भाई। सो बेसिकली सात दिन हो गया मेरे को यूज करते हुए एज अ मेन डिवाइस। तो सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन की बात करूँ तो पूरा जो फ्रेम है वो मेटालिक है, एल्यूमिनियम से बना हुआ है। पीछे ग्लास है, आगे ग्लास है, गोरिल्ला ग्लास फाइव से कवर्ड है। तो भाई बिल्ड क्वालिटी के मामले में एकदम सॉर्टेड है, पूरा एल्यूमिनियम एकदम मजबूत, लाइक फेंक के मार दो किसी का भी सर फूट जाएगा, ये तो पक्की बात है। और वेट भी सिर्फ और सिर्फ 189 ग्राम है, तो काफी हल्का है। और भाई वेट बैलेंस वगैरह तो भाई वन प्लस है तो ऑफकोर्स एकदम तगड़ी तरीके से वेट बैलेंस किया हुआ है, तो इसमें मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं लग रहा है, ठीक है। और काफ़ी स्लिम भी है, लगभग 8.4 mm की थिकनेस है, सो ज़्यादा मोटा भी नहीं है, उस चीज़ में मेरे को प्रॉब्लम नहीं होती। तो इन हैंड फील बहुत अच्छी है। और इन हैंड फील की बात कर रहा हूँ, ये जो पीछे का मटीरियल है भाई, ये जो ब्लैक कलर इन लोग ने दिया है, ये कंप्लीट मैट है, बहुत स्मूथ है। लेकिन अगर आपके हाथ से ऐसा मतलब ऐसा रहेगा तो स्लिप होने के चांसेस है, लेकिन भाई बहुत स्मूथ है। इन हैंड फील इसकी वजह से बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है, बहुत ज़्यादा एनहांस हो जाता है। लुक्स की बात करूँ तो भाई ये ब्लैक कलर, भाई ये ब्लैक कलर से मेरे को लिटरली प्यार हो गया। इतना मस्त इन लोग ने मैट डिजाइन दिया ना, जरा भी कुछ फालतू नहीं भाई। इन लोग ने एक्सपेरिमेंट भी नहीं किया नया डिजाइन करके, लाइक जो कैमरा मॉड्यूल वगैरह वैसा ही था वन प्लस एट की तरह ही, इधर ही लोगो है, क्लीन सा डिजाइन अच्छा लगा मेरे को। इवन फ्रंट में भी छोटे छोटे बेजल्स है तो कोई प्रॉब्लम होती नहीं है। और कैमरे का कटआउट भी काफी छोटा था तो एकदम फ्यूचरिस्टिक सा लुक आता है। और फ्रंट की बात कर रहा हूँ तो हमको 6.55 इंच की फुल एच डी प्लस वाला AMOLED display मिल जाता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में। ये एल टी पी ओ पैनल नहीं है, बट भाई ये जो डिस्प्ले है बहुत ज़्यादा अच्छा है, लाइक काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है, चाहे डे लाइट हो, सूरज की रोशनी में भी जाने के बाद एकदम सफिशिएंटली ब्राइट रहता है, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और रात होती है तो एकदम अच्छे से आप लो भी कर सकते हो, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। डिस्प्ले का कलर्स हो गया, सैचुरेशन हो गया, भाई ये पी ओलेड डिस्प्ले है तो डिस्प्ले का कलर्स वगैरह बहुत अच्छा निकल के आता है, लाइक बहुत खूबसूरत दिखता है, तो मेरे को बहुत अच्छा लगा। और इवन इसके अंदर वाइड वाइन एल वन वगैरह का सपोर्ट है, तो आप नेटफ्लिक्स वगैरह पे या फिर Amazon प्राइम पे कुछ देखते हो तो भाई एच डी की हमको सुविधा मिल जाती है, तो मज़ा आता है भाई। कॉन्टेंट वगैरह देखने में एक नंबर है। मैं इसके ऊपर बहुत दिन से बहुत सारे टीवी सीरीज देख रहा हूँ तो मेरे को बहुत मजा आ रहा है। तो भाई इसका डिस्प्ले जो है लाजवाब है, नो डाउट इन that. और ऑफकोर्स वन ट्वेंटी हर्ट्ज है तो भाई जो स्मूथनेस है वो तो नेक्स्ट लेवल है भाई। लेकिन कोई कोई एप्लीकेशन में ना स्मूथनेस बार बार सिक्सटी हर्ट्ज पे ड्रॉप होती है ना, जैसे कि यूट्यूब, तो ये सब चीज़ें थोड़ी थोड़ी मेरे को बग करती है। बट ये वन प्लस की गलती नहीं, ये यूट्यूब जानबूझ के ऐसा रिस्ट्रिक्ट करके रखा है क्योंकि मैंने दो तीन फोन में टेस्ट किया। बट बाकी डिस्प्ले फ्लैट है तो इसमें भी लाइक कोई एक्सीडेंटल टच वगैरह देखने को नहीं मिलता, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई। बट मेरे को देखने में ज़्यादा खूबसूरत ना यही वाला डिस्प्ले दिखता है जो ये कर्व वाला आता है। अब परफॉर्मेंस की बात करूँ तो भाई इसके अंदर हमको स्नैपड्रैगन 870 प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो 865 का काइंड ऑफ थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन है, 865 प्लस का थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन है। तो ओवरऑल भाई इसका परफॉर्मेंस एक नंबर है। अब 865 ही जो था वो इतना खतरनाक परफॉर्म करता था भाई, तो इसकी मैं क्या ही बात करूं, एकदम टॉप नॉच परफॉर्मेंस हमको देखने को मिलती है। ये गैलरी का कुछ तो भी इशू है वन प्लस के फोन में, लाइक गैलरी में पूरे स्क्रीनशॉट ही नहीं दिख रहे जो मैंने लिया है। लाइक इसमें गैलरी में देखो अभी आया वापस, अभी 56 फोटोज हो गए, पता नहीं क्या है। देखो जैसे अभी ये इसका एन टू टू स्कोर देख लो, 6 लाख के ऊपर का एन टू टू स्कोर देता है। ये गीक बेंच है, उसके बाद जो इंटरनल स्टोरेज है भाई इसके अंदर U F S three point one की स्टोरेज है। तो कोई भी एप्लीकेशन वगैरह ओपन करना हो, क्लोज करना हो, भाई एकदम मतलब एकदम फास्ट है। लाइक जैसे आप लोग देख रहे हो एकदम रप रप होता है। तो भाई इसका जो ओवरऑल मतलब चलाने का वो है ना भाई, परफॉर्मेंस एक नंबर है, चाहे डे टू डे टास्क में एकदम मतलब आप डे टू डे टास्क में फील भी नहीं करूँगा, एकदम फास्ट फोन है। बट जब गेमिंग की बात करता हूँ तो गेमिंग में भी है बहुत अच्छा परफॉर्म किया भाई ये फ़ोन ने, लाइक रियली रियली गुड, मेरे को बहुत अच्छा लगा। इसका टच रिस्पॉन्स भी अच्छा है, तो गेमिंग वगैरह में भी कोई प्रॉब्लम होती नहीं है। और फ़ोन ज़्यादा गर्म भी नहीं होता, लाइक बहुत हैवी गेम करोगे तो थोड़ा बहुत गर्म होता है, लेकिन भाई 870 काफ़ी स्टेबल प्रोसेसर है, मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस लगा इसका ओवरऑल। परफॉर्मेंस के बाद मैं इसके कैमरा परफॉर्मेंस की बात करूँ तो यहाँ पर मैं बोलूँगा इसका एवरेज सा कैमरा है, मैं ऐसा बोलूँगा। लाइक मेरे पास सैमसंग के कुछ फ़ोन है जो पच्चीस हज़ार में आते हैं, उसके अंदर इससे ज़्यादा बेटर कैमरा आता है, मैं ये बोलूँगा। इसके कैमरा इतने कुछ खास नहीं है, लाइक पीछे चार कैमरा है, दो कैमरा तो बिल्कुल यूजलेस है भाई, एक मैक्रो है पाँच मेगापिक्सल का, उसको छोड़ दो, और दो मेगापिक्सल का एक फालतू का कैमरा है, एकदम बेकार, कुछ काम का नहीं है। मेन जो कैमरा है वो I M X five eighty six forty eight mega pixel वाला मेन सेंसर है, उसके बाद सोलह मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है। अच्छे कैमरा था भाई। डे लाइट की बात करूँ तो काफी अच्छी फोटोज ले लेते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है। लेकिन जहां थोड़ी सी लाइट कम होती है भाई तो स्ट्रगल करने लगते हैं। तो मतलब जो कैमरा है वो काइंड ऑफ एवरेज है, मैं ऐसा बोलूंगा। इवन वीडियो क्वालिटी में ओके ओके परफॉर्म करता है। लाइक मैंने स्टार्टिंग में जब भी मैंने OnePlus 9R मंगाया था, मैंने इनिशियली बोला था मेरे को बहुत अच्छा लगा भाई, इसका कैमरा इससे भी अच्छा है। लेकिन भाई नाइन प्रो से मैंने बाद में थोड़ा सा कंपेयर वगैरह किया नो डाउट भाई 9 Pro is way ahead from the 9R। तो खाली आपको कैमरा देखना है तो आप 9 प्रो की तरफ देख सकते हो, उसका कैमरा 9R से बहुत ज़्यादा बेटर है, ये चीज़ मैं डेफिनेटली बोलूंगा। और इवन फ्रंट फेसिंग कैमरा 16 मेगापिक्सल का सेंसर है भाई, लेकिन ठीक है, मैं ऐसा नहीं बोलूंगा बुरा है, ये प्राइस के हिसाब से it is average, I can say that. मैं ये नहीं बोलूंगा बहुत अच्छा कैमराज है, मैं सोच रहा था थोड़ा और बेटर कर सकते हैं भाई वन प्लस वाले लोग कैमराज अपने, लाइक सब कुछ प्रो को ही क्यों, थोड़ा जो नॉर्मल वेरिएंट है उसको भी अच्छा ट्रीटमेंट मिलना चाहिए ना। मतलब ऐसा नहीं बोल रहा हूँ एकदम बकवास एकदम घटिया कैमरा है, लेकिन बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कैमराज भी नहीं है इसके। लाइक इसका फोकस मेन कैमरे पे नहीं है, परफॉर्मेंस पे, तो ऐसा आप समझ जाओ। बाकी कैमराज के बाद मैं इसकी बैटरी लाइफ की बात करूँ तो इसके अंदर हमको 4500 एम एच बैटरी मिलती है, 65 वाट का चार्जर मिलता है। लगभग लगभग 40 से 45 मिनट के आसपास लगता है फुल चार्ज होने को, लेकिन 10-15 मिनट में अच्छा खासा चार्जिंग मिल जाती है। लाइक आप शाम को आए घर पे, आपके फ़ोन में चार्जिंग कम है, आप घर पे पहुंचे, चार्ज पे लगाया और आप गए फ्रेश होने, फ्रेश होके आए दस बीस मिनट पकड़ लो, 20 मिनट में अगर आपका फ़ोन 20% पे था तो 80% हो जाएगा। तो भाई बहुत तगड़ी चार्जिंग स्पीड है, तो मेरे को ये चीज़ बहुत अच्छा लगा, ठीक है। और जो बैटरी लाइफ है वो डिसेंट है, मैं ऐसा बोलूँगा। लाइक एक दिन की बैटरी लाइफ आपको दे देता है। लाइक कल की, कल का यूसेज जैसे आप लोग देख रहे हो, अठारह घंटे में हमको चार घंटे पच्चीस मिनट का एस ओ टी मिला। उसके बाद यहाँ पर देखो उन्नीस घंटे में मेरे को छः घंटा सैंतालीस मिनट का एस ओ टी मिला। यहाँ पर ग्यारह घंटे में आठ घंटा तिरपन मिनट का एस ओ टी मिला। यहाँ पर देखो बीस घंटे में पाँच घंटा चालीस मिनट। तो ऐसे ही एवरेज पकड़ लो, काइंड ऑफ छह से सात घंटे के आसपास का एस ओ टी आपको मिल जाएगा भाई ये फोन में। ओवरऑल मैं बोलूंगा डिसेंट बैटरी लाइफ है, एक दिन की बैटरी लाइफ आपको दे देगा, लेकिन अगर आप हैवी यूजर हो तो आपको शाम को आके थोड़ा सा चार्ज करने पड़ेगा। तो बेसिकली इसका जो चार्जिंग का सिस्टम है वो सिर्फ और सिर्फ है पैंसठ वॉट के चार्जर के भरोसे। उसके बाद मैं अगर सॉफ्टवेयर की बात करूँ तो भाई इसके अंदर हमको ऑक्सीजन ओएस देखने को मिलता है। एंड मैं ऑक्सीजन ओएस की कितनी ही तारीफ करूँ भाई, बहुत ज़्यादा अच्छा है भाई, फालतू की कोई चीज़ नहीं है। लेकिन मेरे को एक चीज़ प्रॉब्लम लग रहा था, लाइक जो डायलर है इसका, ये वही गूगल का डायलर, तो जो कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह में बहुत प्रॉब्लम्स आती थी। बाकी मैंने वन प्लस फ़ोन ए पी के था उसको डाउनलोड किया, अब मेरा सब कुछ चलता है। एंड्रॉइड इलेवन पे बेस्ड आपका वन प्लस का फ़ोन है तो आप one plus phone A P K search कर दो, आपको मिल जाएगा, वो डाउनलोड कर लो, काम हो जाता भाई। बाकी जो ओवरऑल इसका सॉफ्टवेयर है बहुत ज़्यादा क्लीन है, बहुत मस्त है, बहुत मज़ेदार है भाई। इसकी मैं मतलब मैं ऑक्सीजन ओएस की कितनी भी तारीफ करूँ वो कम है, लेकिन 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 मैं ये नहीं बोलूँगा भाई एकदम परफेक्ट है भाई। बहुत सारे बग्स मैंने नोटिस किए, बीच में मैंने ट्विटर पे थोड़े बहुत ट्वीट्स भी डाले थे, लाइक जो जो बग मैं नोटिस करता हूँ ना सबसे पहले मैं ट्विटर पे डाल देता हूँ। तो भाई अगर आप फॉलो नहीं करो तो भाई देख रहे हो दो लाख बीस हज़ार के ऊपर सब्सक्राइबर है, इस पे तीन सौ छत्तीस फॉलोअर्स है। क्या है यार, ये बहुत नाइंसाफी लगती है मेरे को। तो जाके फॉलो कर लो, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ। बाकी ये कुछ बग्स मैंने नोटिस किया था, लाइक एक दिन तो क्या हुआ अचानक से साउंड आना बंद हो गया था। जैसे मैंने ट्वीट में डाला था कि साउंड कहीं से भी नहीं आता, लाइक स्पीकर में इधर नीचे ऊपर ईयरपीस में कहीं से भी साउंड ही नहीं आ रहा था, और ईयरफोन लगा रहा तो उसमें भी साउंड नहीं आ रहा, रिस्टार्ट किया वो सही होगा। और एक दिन तो ऐसा हुआ कि लाइक अपने आप मतलब फील हो रहा था अपने आप टच हो रहा है, वो भी इशू सॉल्व हो गया रिस्टार्ट करने के बाद। तो भाई जो भी प्रॉब्लम्स थी, थोड़ी बहुत बग्स वगैरह मैंने नोटिस किए, तो वो एक मैं बोलूँगा कि इनिशियली फ़ोन में थोड़ा बहुत ऐसा इशू मेरे को नोटिस हो रहा था। उसके बाद मेरे को ऐसा कोई फालतू का बग्स वगैरह नोटिस नहीं हुआ, लेकिन there were few minor bugs जो मैंने नोटिस किए, जो मैंने आपको बता दिया। बाकी I really love the Oxygen OS यार, बहुत सही चीज़ है। बाकी उसके बाद अगर मैं सिक्योरिटी की बात करूँ तो भाई इसके अंदर अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है और बहुत सही जगह पे फिंगरप्रिंट स्कैनर है। लाइक एकदम अगर आप फोन हाथ में पकड़ोगे ना तो परफेक्ट जगह पे, मतलब इधर ही जाता है उंगली, इधर गया एंड फट करके खुलता है। देखो अगर मैं स्पीड की बात बताऊं तो ये खोला, ऐसा रखा, फट से खुल गया, ये खोला, रखा, खुल गया। तो लगभग लगभग आधे सेकंड के आसपास टाइम लगता है, बहुत फास्ट है भाई, बहुत ज़्यादा फास्ट है। और उसका फेस अनलॉक तो मतलब पूछो ही मत। ये देखो मैं बटन दबा रहा हूँ, खुल जा रहा है डायरेक्ट, लॉक स्क्रीन में नहीं दिखता, देखो खुल जा रहा है। अब मैं नीचे करता हूँ, देखा खुल गया तुरंत भाई। फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट स्कैनर वेरी फास्ट। बाकी उसके बाद मैं सिम कार्ड की बात करूँ तो भाई इसके अंदर फाइव जी है, लेकिन दो बैंड ही सपोर्टेड है। और लेकिन वन प्लस ने बोला शायद से फाइव जी बाद में फ्यूचर में सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू वो लोग बैंड्स अनेबल करेंगे। I am not completely sure कि भाई वो लोग करेंगे या नहीं करेंगे, uh, ऐसा समझ के चलो नहीं करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली दो सिम कार्ड चलता है, दोनों में फोर जी वगैरह एकदम मस्त चलता है। कैरियर एग्रीगेशन जैसे आप लोग अभी ही देख रहे हो फोर जी प्लस आ रहा है यहाँ पर। ओवरऑल जो सिम कार्ड का नेटवर्क वगैरह एकदम परफेक्ट रहता है, कोई भी प्रॉब्लम मेरे को देखने को नहीं मिला। कॉल क्वालिटी हो गया, रिसेप्शन हो गया, डेटा का यूसेज हो गया, सब एकदम मस्त चलता है भाई, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता। और रिसेप्शन की बात करो तो ईयरपीस का और माइक का जो पिकअप वगैरह है बहुत अच्छा था, मतलब बेसिकली कॉल क्वालिटी काफी अच्छी होती है, कोई भी प्रॉब्लम होती नहीं है। बाकी इसके अंदर हमको स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, तो एक नंबर स्पीकर की क्वालिटी है। और हाँ हैप्टिक्स भाई, इसके हैप्टिक्स भी लाइक फ्लैगशिप लेवल के हैं, OnePlus 9 Pro जैसे नहीं है, लेकिन फिर भी भाई बहुत अच्छे क्वालिटी के हैप्टिक्स है इसके अंदर, कोई इसमें झुंझुना वगैरह नहीं डाला हुआ है, काफी अच्छी क्वालिटी का हैप्टिक मोटर है, तो मेरे को अच्छा लगा भाई यूज करने को। यही था मेरा मेन रिव्यू। अब देखो आपके पास अगर चालीस हजार रुपये है तो आप ये फोन को कंसिडर कर सकते हो, लेकिन there is option of like हमारे पास अभी M I eleven X Pro आ गया है जो ट्रिपल एट के साथ में आता है। उसके बाद हमको वीवो का फ़ोन मिलता है वीवो एक्स सिक्सटी, और ये फ़ोन है, मतलब तीन फ़ोन लाइक अभी फ़िलहाल कॉम्पीट कर रहे हैं। आईकू का भी फ़ोन आने वाला है, लेकिन भाई वन प्लस के पास कुछ एक्स्ट्रा एडवांटेजेस है। First of all OnePlus का नाम इंडिया में बहुत तगड़ा बन चुका है, लाइक रीसेल वैल्यू वगैरह वन प्लस की बहुत ज़्यादा अच्छी है। दूसरी चीज़ वन प्लस का सॉफ्टवेयर भाई अभी भी, अब शाओमी का सॉफ्टवेयर ले लो, मी यू आई, या फिर वीवो का यू आई ले लो, आ, किससे भी मतलब कोई भी कंपैरिजन में नहीं है भाई, बहुत ज़्यादा आगे है। लेकिन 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 मैं ये चीज़ बोलूँगा, वीवो के कैमरास मैंने जहाँ तक देखा है वीवो के कैमरास बहुत अच्छे होते हैं, तो वो I am quite sure कि भाई इससे तो अच्छा ही होगा वीवो का कैमरा, मैं इसमें कोई भी मेरे को डाउट नहीं है। बाकी अगर आपको सैंपल वगैरह देखना है तो अपने मुकेश भाई ने वीवो एक्स सिक्सटी का अनबॉक्सिंग किया है, उनकी वीडियो आप देख सकते हो जाके, तो आपको समझ में आ जाएगा कि भाई एक्स सिक्सटी एक्चुअल में है कैसा। बाकी ओवरऑल फोन अच्छा है, आप लोग डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। बाकी भाई Atomberg के फैंस को डेफिनेटली चेकआउट करना पसंद आएगा फॉर श्योर भाई, मेरे को अच्छा लग रहा है। सो या यही था एक छोटा सा review of this OnePlus 9R। I hope आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो भाई like share subscribe. Thank you so much for watching this video guys, bye.